अस्सलाम वालेकुम प्रो पाकिस्तानीज़, मेरा नाम है अकरम अली और आप देख रहे हैं ProPakistani Tech. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं Nokia 3.4 का वाटर टेस्ट। जी हाँ, अभी रिसेंटली इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो की थी जिसमें मैंने इस फ़ोन के बारे में बताया था। तो आज मैंने सोचा कि 19,900 रुपये की डिवाइस पानी के अंदर टिक सकती है या नहीं, उस चीज़ को चेक करते हैं। तो अगर आपने हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। वाटर टेस्ट करने के बाद हम इस डिवाइस का कैमरा, साउंड, चार्जिंग और टच को टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि ये डिवाइस बच पाती है या नहीं। तो प्लीज़ घरों पे ऐसा टेस्ट करने से परहेज़ कीजिए। जल्दी से चलते हैं Nokia 3.4 के वाटर टेस्ट की तरफ। तो प्रो पाकिस्तानीज़, ये है हमारे पास Nokia 3.4 की डिवाइस और आज जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ इसका 1 मिनट के लिए होगा वाटर टेस्ट। तो इसकी जो डिस्प्ले सेटिंग्स हैं वो मैंने ठीक कर दी हैं 30 मिनट्स तक और अब इसकी वॉच को जो है वो हम स्टैंड बाय पे करते हैं और उसके बाद इस डिवाइस के ऊपर हम पानी डालेंगे और फिर उसके बाद हम इसका टच, इसका कैमरा, इसका साउंड और उसके बाद इसकी चार्जिंग को टेस्ट करेंगे। दोस्तों, ये डिवाइस बिल्कुल भी Waterproof नहीं है, ना इसकी कोई IP rating है, तो प्लीज़ घर पे इस तरह कोई भी टेस्ट परफॉर्म मत कीजिएगा। तो स्टार्ट करते हैं जी, 3 2 1 गो। बेसिकली 2020 और 2021 में जितनी भी डिवाइसेस आई हैं वो मोस्टली जो है वो ड्रॉप प्रूफ या ड्यूरेबिलिटी को लेके वो काफ़ी बेहतर हैं एज़ कम्पेयर टू बिफोर। मतलब पहले जब मुझे याद है कोई भी फ़ोन पानी में चला जाता था तो उसके अंदर काफ़ी जल्दी इश्यूज़ आना शुरू हो जाते थे, या उस वक्त वो चल भी रहा होता था तो बाद में मसला करता था। बट 2020 के बाद जो है हमें काफ़ी ड्यूरेबल और अच्छी डिवाइसेस मिलनी शुरू हो गई हैं, स्पेशली ये 20,000 रुपये या 25,000 रुपये की रेंज में। बट स्टिल इस बात का मतलब आपको इनकरेज करना बिल्कुल नहीं है कि आप अपनी डिवाइसेस को पानी में डालें या उनके ऊपर कोई टेस्ट परफॉर्म करें। हाँ, अगर पानी में गिर वगैरह जाए या कुछ हो जाए तो उसके लिए या एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ये वीडियो है, तो इसको बिल्कुल सीरियसली मत लीजिएगा। और अगर फ़ोन गिर जाए पानी वगैरह में तो उसको खुश्क करके फिर उसको यूज़ करें। तो 1 मिनट कंप्लीट हो गया है और मैं इसको रोकता हूँ और डिवाइस को करता हूँ साफ़, और फिर उसके बाद हम इसका कैमरा, इसका साउंड और इसकी सारी चीज़ें जो हैं वो टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि फ़ोन कितना ड्यूरेबल है।
जी तो दोस्तों, सबसे पहले मैं ज़रा इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर चेक करना चाहूँगा और वो बिल्कुल ठीक चल रहा है। जैसा कि आपने देखा कि इस फ़ोन का जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है Nokia 3.4 का, वो बिल्कुल काम कर रहा है। तो अब बात करें अगर टच की, तो टच भी ठीक है। मुझे ग्लिच लगा था बट नहीं, मेन्यू इस तरह का है। तो बेसिकली यहाँ पे टच भी बिल्कुल ठीक है। इसके वॉल्यूम रॉकर्स की अगर बात करें तो वो भी बिल्कुल ठीक चल रहे हैं। और सेटिंग्स में जाके अगर हम इसकी साउंड को चेक करना चाहें तो देखते हैं क्या सिनेरियो है। डिवाइस में पानी गया है ऑब्वियसली, लेकिन साउंड ठीक है। और ये classic Nokia tune by the way मुझे काफ़ी नॉस्टैल्जिक लगती है, मुझे बड़ी पसंद थी ये। I wish I could still keep it as my ringtone. खैर, तो यहाँ पे तो बिल्कुल साउंड भी ठीक है, टच भी ठीक है। कैमरा में देख लेते हैं कोई किसी तरह का डॉट या कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रही। तो कैमरा को हमने चेक किया है, इस फ़ोन का कैमरा भी बिल्कुल ठीक है, हमें कहीं पे भी कोई डॉट या कोई मसला परेशानी देखने में नहीं मिल रही। दोस्तों ऑब्वियसली एक मिनट पानी में रहने के बाद फ़ोन को कुछ भी हो सकता है, बट यहाँ पे इसको कुछ नहीं हो रहा है। इसका फिंगर, ये अभी एक ग्लिच आया था, नहीं, इसका फिंगरप्रिंट, इसका साउंड, इसका टच बिल्कुल ठीक है। तो अब बात करते हैं ज़रा इसकी चार्जिंग की। तो चार्जिंग करने लगा हूँ मैं जी, तो डिवाइस चार्ज भी हो रही है। मैं आपको दोबारा करके दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये डिवाइस चार्ज भी हो रही है। तो Nokia 3.4 is a good device. मतलब इतने पैसों में अगर ये एक मिनट पानी में रहने के बाद चल पड़ती है तो ड्यूरेबिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये अच्छी डिवाइस है। बाकी इसके बारे में फिर कभी बात करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, और बराए मेहरबानी अपने फ़ोन से पानी में मत डालिएगा। तो अपना ख्याल रखिए, अपने प्यारों का ख्याल रखिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।